चलिए एक होल्डिंग का क्वेश्चन आया हुआ है, होल्डिंग के दो क्वेश्चन थे और सिमिलर जो बच्चा, देखो कुछ बच्चे आंसर के लिए परेशान हो रहे थे, सर प्लीज आंसर दे दो, आंसर दे दो, आंसर दे दो। आपके सारे बुक के ही क्वेश्चन थे, टेन ईयर के क्वेश्चन थे, आप ढूंढोगे तो मिल जाएगा। तो एक सवाल था ये और वाला जो कि सिंपल था, मैं यहाँ पे कर देता हूँ, इसका सिर्फ वर्किंग नोट कर देता हूँ, बाकी तो कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट के अंदर आप मैच कर लोगे। दूसरे वाले सवाल का मैं पीडीएफ सॉल्यूशन डाल दूंगा रात तक, ठीक है ना। पहले बहुत बच्चों के डाउट भी हो गए, सुबह निपटा दिए थे, फिर भी डाउट अभी पेंडिंग है तो उनके मैं लूंगा। तो सबसे पहले कहता है एच लिमिटेड ने चालीस हजार, यहाँ पे ना गलती कर दी है, रुपीस का सिंबल है, ठीक है, चालीस हजार शेयर जो थे एक्वायर कर लिए, ठीक है, और टोटल शेयर थे चालीस हजार शेयर और एक शेयर था दस हजार का, दस रुपए का, ठीक है, ठीक है, दस रुपए का था। और यहाँ पे मिस्टेक ये है कि ये सौ रुपए इन्होंने दे रखा है, साहब सौ रुपए का नहीं है, ये दस रुपए का, इसको काट के ठीक कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये चार लाख रुपए का हो गया, यानी इसका मतलब सर जो शेयर थे हमारे, शेयर्स की अगर बात करें, ये पूरा क्वेश्चन टाइप से ही कर देते हैं ना, हम्म, ठीक है। शेयर्स की बात करें तो यहाँ पे दो टुकड़े हो गए सर, एक चार लाख जो कि होल्डिंग कंपनी ने ले लिया और एक हो गया हमारा कितने, आ, एक लाख जो कि हमारा नहीं लिया, माइनॉरिटी इंटरेस्ट के पास है। तो आप रेशो में अगर देखेंगे ना तो रेशो क्या आएगा सर, पाँच लाख का, इसके पास एट्टी परसेंट शेयर आ गए और इसके पास ट्वेंटी परसेंट रह गए, जो कि एम आई है, रेशो आ गया हमारा एम आई, ठीक है ना। कैसे रेशो निकालेंगे आपको क्लियर है, या तो फोर इस टू वन में बांट दिया मैंने, वो रहेगा सारा। क्वेश्चन में सारी चीजें इन्फॉर्मेशन गिवन है। और इसको मैंने कितने का खरीदा था, वो कहता है कि इन्वेस्टमेंट जो शेयर खरीदा था ना वो छह लाख का खरीदा था, यानी सर चार लाख के सामान को उसने छह का पता नहीं भगवान जाने क्यों खरीदा, आगे पता चलेगा। कहता है इसके बैलेंस हमेशा इसके पास पड़ा हुआ था एक लाख रुपए जनरल रिजर्व में और चालीस हजार रुपए था सरप्लस में एच लिमिटेड। यानी कहता है कि जब इसको खरीदा गया था ना कंपनी को, उस डेट पे इसके पास बैलेंस था। यानी अगर हम देखें तो एक होगा जनरल रिजर्व, एक होगा प्रॉफिट एंड लॉस, दो चीजें हो गई। तो जनरल रिजर्व में हमारे पास पहले से एक लाख रुपए है, तो कह रहा है कि जनरल रिजर्व के दो टुकड़े कर देते हैं हम, एक प्री और पोस्ट है ना, एक प्री और एक पोस्ट। तो जनरल रिजर्व में कहता है कि एक लाख पुराना था तो प्री वाला ये पार्ट आ गया, यानी सारा ही एक लाख पुराना था। और जनरल रिजर्व में साहब पोस्ट तो कुछ था ही नहीं, जीरो पोस्ट है। प्रॉफिट एंड लॉस में कहता है चालीस हजार रुपये पुराना था, बाकी सारा कमाया गया है। तो प्री इसके अंदर कितना आ गया सर, प्री चालीस हजार। और बैलेंस शीट में चेक करो कितने हमारे, तो बैलेंस शीट के अंदर reserve and surplus note number one आ जाते हैं। तो जनरल रिजर्व तो हमारा था एक लाख और सरप्लस दो लाख है, तो दो लाख में से चालीस, तो इसका मतलब पोस्ट जो है ना वो आ गया एक साठ, करेक्ट। पोस्ट के आ गया हमारा एक साठ आ गया, समझिएगा इस पॉइंट को।
ठीक है। आगे क्या कहता है क्वेश्चन में, एच एक्वायर शेयर, एच ने क्या करा, acquire the share in S limited, ठीक है sir. The subsidiary company S limited ratio bonus share issue करा इसने और सारा बोनस इशू किया इसने 21 और 22 में, और हमारा काम भी 21-22 का ही चल रहा है, यानी करंट ईयर में करा है। Not show the above balance sheet, इसका मतलब सर जो भी बोनस शेयर इसके बनते होंगे, इसका मतलब बोनस शेयर पहले निकाल लेते हैं कितने बोनस शेयर इशू किए इसने। पहले से भाई साहब हमारे पास थे 5 लाख रुपए के शेयर और इसने कहा है बोनस शेयर दिया 5 आउट ऑफ, कहता है कि, अ, इन द रेशो 1, यानी 5 के बदले 1, 5 के बदले 1, यानी 1 लाख रुपए का सीधा सीधा बोनस शेयर दिया है। और इस सवाल के अंदर मैं दोबारा रिपीट कर दूं आपको क्या कहता है सवाल के अंदर, H limited acquire S limited subsidiary company और issue bonus share 15 held out of the profit earn during the year, out of the profit earn during the year. तो अर्न ड्यूरिंग द ईयर कौन सा होता है सर, पोस्ट होता है। तो इसमें से बोनस शेयर इसने दिया है तो इसको हटा ही देते हैं सर, 1 लाख रुपए खत्म, जीरो। हमारे पास पोस्ट का प्रॉफिट कितने बच गए सर, 60,000। तो अब हम प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन अगर करें ना तो प्री के अंदर 2 के पार्ट आ जाएंगे और पोस्ट तो है ही नहीं, खैर इसके अंदर भी 2 के पार्ट आ जाएंगे और इसके अंदर भी 2 पार्ट आ जाएंगे, ठीक है। 80-20% कर लेते हैं तो 20,000 रुपीज एम आई का और 80,000 रुपीज आपका होल्डिंग का, ये होल्डिंग का हो जाएगा, ये सब्सिडरी का हो जाएगा। 40,000 को अगर हम करें प्री पोस्ट में तो आठ चौके बत्तीस हजार रुपये आपका आ जाएगा ये होल्डिंग का प्री वाला, और इसका आ जाएगा आठ हजार, चार दूनी आठ हजार, आठ हजार रुपये आ जाएगा सब्सिडरी का। इसका पोस्ट वाला है, ये सारा पोस्ट वाला है, तो होल्डिंग का कितना आ जाएगा सर, 6 और आठ अड़तालीस हजार रुपये, अस्सी परसेंट, और सब्सिडरी का आ जाएगा ट्वेंटी, अ, ट्वेंटी परसेंट, इसका मतलब सर 12,000 रुपये ये आ गया, ठीक है। ये कैलकुलेशन हो गई हमारी। कहता है इस अफेक्ट को नहीं लिया, इसलिए तो हम कर रहे हैं। अब सिंपल सी बात है, हम एक बार निकाल लेते हैं माइनॉरिटी इंटरेस्ट, माइनॉरिटी इंटरेस्ट और एक बार कॉस्ट ऑफ जो हम कैपिटल निकालते हैं ये निकाल लेते हैं। अगर इक्विटी शेयर की बात करें तो इक्विटी शेयर कितने थे सर, इक्विटी शेयर हमारे टोटल थे, अगर देखा जाए तो हमने 5 लाख पहले दे रखे थे रुपए के और 1 लाख बोनस के हिसाब से आ गया, तो टोटल कितने हो गए सर, 6 लाख। अब 6 लाख का वही 80% हमारा होल्डिंग के पास चला जाएगा और बाकी जो, अ, सब्सिडरी के पास चला जाएगा 20, तो एक बीस सब्सिडरी के पास शेयर्स हो गए और चार अस्सी इसके पास हो गए होल्डिंग के पास, ठीक है ना। इसके अंदर क्या-क्या जोड़ना है, क्योंकि होल्डिंग का हम माइनॉरिटी वो निकालेंगे तो सबसे प्री वाली सारी चीजें जुड़ जाएगी, प्री वाली, तो प्री वाली आपकी आ जाएगी एक यहाँ पे 80,000, ये प्रॉफिट आ गया, और रिजर्व, रिजर्व प्री वाली कितनी आ जाएगी हमारी, प्री वाली आ गई बत्तीस हजार, और यहाँ तो प्री और पोस्ट दोनों ही लेंगे खैर, तो इसका आ गया बीस हजार। और रिजर्व प्री वाली बात करें, रिजर्व प्री वाली बात करें तो आठ हजार, ठीक है ना। और यहाँ पे ऑल्दो आपका पोस्ट वाला भी आ जाएगा, पोस्ट रिजर्व जो कि आया बारह हजार, इसके अंदर तो आना ही है ना, पक्का है। थोड़ा सा साइज कम करके ऊपर जाके दिखा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल अगर हम खरीदने की बात करें तो कितने का खरीद लिया चेक करते हैं, फोर एट्टी, अस्सी हजार, बत्तीस हजार, five ninety two, five ninety two. और सर फाइव नाइन्टी टू का टोटल बन रहा है आपका ये, और कुछ भी पेमेंट किया है कि हमने अस्सी हज़ार, अस्सी हज़ार, चालीस, अस्सी, छः लाख, छः लाख का एट्टी परसेंट ले लिया हमने, हम्म, हम्म, अस्सी हज़ार। पेमेंट कितना किया सर आपने, छः लाख रुपए का पेमेंट कर दिया है। तो आपने छः लाख रुपए का पेमेंट किया है इस पाँच बानवे के सामान के बदले, तो यहाँ पे गुडविल निकल के आ गया आपका कितना सर, आठ हज़ार रुपये आपका गुडविल निकल के आ गया, that is goodwill है हमारा। तो इसकी कैलकुलेशन तो आप कर लेंगे, ये आ गया आपका गुडविल निकल के आठ हज़ार बैलेंस शीट में आ जाएगा। माइनॉरिटी इंटरेस्ट देख लेते हैं कितना आ गया सर, एक लाख बीस हज़ार और प्लस बीस हज़ार प्लस आठ हज़ार प्लस बारह हज़ार, एक लाख साठ हज़ार माइनॉरिटी इंटरेस्ट में आ गया, ये भी कर लेंगे। मेजरली दो यही चीज़ निकालना था। चलिए बैलेंस शीट की कुछ कैलकुलेशन मैं समझा दूं यहाँ पे, बैलेंस शीट की कुछ कैलकुलेशन, ओहो कुछ बैलेंस शीट की कैलकुलेशन समझा देता हूँ कि कौन से आइटम को कहाँ क्या क्या करना होगा। उसके रिजर्व एंड सरप्लस का बस मेन है पंगा, वो मैं कर देता हूँ। तो बैलेंस शीट का मैं रिजर्व एंड सरप्लस यहाँ दिखा रहा हूँ। रिजर्व एंड सरप्लस के अंदर आएगा एक तो सारा पार्ट होल्डिंग वाला ले लेंगे और इसमें प्लस कर देंगे, कोई सब्सिडरी का पार्ट आ रहा होगा तो उसको भी हम प्लस कर देंगे। बाकी बोनस शेयर का अब कुछ नहीं होना, यहाँ एडजस्टमेंट हो गया, बात खत्म। अब बोनस शेयर का कोई एंट्री नहीं होगा। अगर होल्डिंग के रिजर्व एंड सरप्लस की हम बात करें तो होल्डिंग का रिजर्व एंड सरप्लस कितना है, आठ लाख। सर सब्सिडरी में से कितना उठ के जाएगा, ये अड़तालीस हजार सब्सिडरी का भी उठ के चला जाएगा, अड़तालीस हजार। तो जो इसके अंदर चला जाएगा ना आठ लाख अड़तालीस हजार रुपए होल्डिंग का रिजर्व एंड सरप्लस आ जाएगा। पहली बात होल्डिंग के अंदर आपका ये माइनॉरिटी इंटरेस्ट आ जाएगा लाइबिलिटी में, होल्डिंग में गुडविल आ जाएगा। बाकी सारा का सारा आपका assets liability as it is बस ऐड हो जाना है। ट्रेड पेबल यहाँ पे मिसिंग था शायद, मेरे पास क्वेश्चन में किसी बच्चे ने भेजा, शायद कॉलेज में करेक्ट कराया होगा, ये अस्सी हजार दे रखा है, बैलेंस शीट का टोटल करके बैलेंसिंग फिगर निकाल लेना। तो ये था होल्डिंग का, जो कि मेन चीजें आपका था ना वर्किंग नोट वाला पोर्शन, वो मैंने समझा दिया। अब आप इजीली मैच कर सकते हो, नोट्स टू अकाउंट्स बनाओगे अगर आप बोलते हो तो। देखो मैं यहाँ पे करके भी दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पे करके भी दिखा देता हूँ साइड में, ठीक है। थोड़ा इधर ले जाते हैं, यहाँ करके दिखा देते हैं। तो सर शेयर्स कितने आ जाएंगे सर, शेयर्स कितने आ जाएंगे? ये शेयर्स में तो कोई फर्क रहेगा नहीं, सोलह लाख का रहेगा। रिजर्व एंड सरप्लस कितने आ जाएंगे, आठ लाख अड़तालीस हजार। माइनॉरिटी इंटरेस्ट एक लाख साठ हजार। बैंक ओवरड्राफ्ट तीन एक चार लाख बीस हजार। और ट्रेड पेबल आपका यहाँ है ही नहीं कुछ, अस्सी हजार। ये तो हो गया हमारा लाइबिलिटी की बात। अब एसेट्स की बात करते हैं। चौदह और पांच उन्नीस लाख, छह लाख नहीं, छह लाख इन्वेस्टमेंट तो कैंसिल हो गया, उन्नीस लाख हो गया, और ये आठ और चार बारह लाख, और गुडविल निकल गया आठ हजार। टोटल कर देते हैं, चलिए मैच हो जाएगा आपका बैलेंस शीट। मैंने वैसे ही कर दिया, सोलह लाख प्लस, लेकिन फिर कहूंगा उनको ही आएगा ही समझ में जिसने पहले से पढ़ा हुआ है, नहीं पढ़ा हुआ तो नहीं आने वाला समझ में। चार बीस अस्सी हजार, ये आ गया इकतीस लाख आठ हजार, इकतीस लाख आठ हजार। और इसका भी अगर आप टोटल देखोगे ना, अगर विजुअल हो रहा है तो उन्नीस लाख, बारह लाख और आठ हजार, ये भी आ गया इकतीस लाख आठ हजार। तो ये बैलेंस शीट मैच हो जाएगा। तो टोटली मैंने समझा दिया, बस आपको फेयर वर्क कर लेना है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये क्वेश्चन था हमारा फाइव, जो कि मैंने पूरा का पूरा समझा दिया। दूसरा क्वेश्चन में लॉस बाय फायर था, उसमें भी बोनस था, उसका मैं पीडीएफ सॉल्यूशन डाल दूंगा। सुबह तीन बजे पेपर है, इजीली आप दे सकते हो, ठीक है ना। तो आपका पूरा पेपर हो गया। अगेन मैं कहना चाहूंगा कि इस पूरे पेपर के ऊपर डिपेंडेंट मत रहिएगा कि ऐसा ही पेपर आने वाला है। आप अपने हिसाब से जो तैयारी कर रहे हैं वो तैयारी करके चलिए। डाउट जो है मैं लूंगा अब, क्योंकि पेपर सॉल्यूशन में था, अब डाउट लूंगा। मैनेजमेंट का भी पेपर है, उनका भी चल रहा है थोड़ा बहुत डाउट, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.